नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन Bansal, vastu कंसल्टेंट। आज फिर मैं आपके लिए एक खास विषय पर वीडियो बनाने जा रहा हूँ। आज का विषय है बाप बेटे की आपस में क्यों नहीं बनती। इस पर मैं आज आपको तीन बातें बताना चाहूँगा। ऐसे तीन कारण क्या-क्या बनते हैं जिसकी वजह से बाप बेटे की आपस में नहीं बनती। वैसे तो बहुत सारे कारण बनते हैं, लेकिन आज मैं आपको सिर्फ तीन कारण बताऊंगा जिसकी वजह से बाप बेटे की आपस में नहीं बनती। कहीं आपके यहाँ इन तीन दिशाओं में वास्तु दोष तो नहीं है। सबसे पहले तो आपके घर के नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में, ईशान कोने में टॉयलेट बनी हुई है, तो वहाँ पर कभी भी बाप बेटे की आपस में नहीं बनेगी, बेवजह का झगड़ा होता रहेगा, तू तू मैं मैं हमेशा होती रहेगी। आपके यहाँ ऐसा है तो मैं कहना चाहूँगा कि आप अपने घर के नॉर्थ ईस्ट की टॉयलेट को ज़रूर हटाएं। वहाँ से टॉयलेट हटाने से मेरा अपना ये मानना है कि घर का माहौल अच्छा होता चला जाएगा, बाप बेटे की आपस में बनती चली जाएगी। दूसरा पॉइंट क्या है, जिस घर के South-West में वेस्ट वॉल पर गेट लगा होता है वहाँ पर भी बाप बेटे की आपस में नहीं बनती, आपस में बेवजह के झगड़े होते रहते हैं। कोई भी व्यक्ति, ना तो बेटा और ना ही बाप, एक दूसरे की बात सुनना पसंद नहीं करते, जिसकी वजह से उनका आपस में झगड़ा होता है। आपके यहाँ South-West में वेस्ट वॉल पर गेट है तो आप अपने इस गेट को वेस्ट सेंटर या नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में लगाएंगे तो मेरा अपना ये मानना है कि आपके घर का माहौल अच्छा होता चला जाएगा, बाप बेटे की आपस में बननी शुरू हो जाएगी। तीसरा पॉइंट क्या है, आपका रूम साउथ ईस्ट कॉर्नर में, यानी बेटे का रूम साउथ ईस्ट कॉर्नर में या बाप का रूम साउथ ईस्ट कॉर्नर में है तो भी बाप बेटे की आपस में नहीं बनती, बेवजह के झगड़े होते हैं, क्योंकि साउथ ईस्ट दिशा अग्नि की दिशा है और जब भी यहाँ पर बेडरूम आता है और जो व्यक्ति उस रूम में सोता है वो हमेशा ही ऊंची आवाज़ में बोलना पसंद करता है और वो किसी भी व्यक्ति की बात सुनना पसंद नहीं करता। आपके यहाँ ऐसा है तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप अपने घर का साउथ ईस्ट का रूम छोड़कर दूसरे रूम में शिफ्ट हो जाएं। ऐसा करने से भी आपके घर के अंदर माहौल अच्छा होता चला जाएगा, बाप बेटे की बननी शुरू हो जाएगी।
आज मैंने आपको ये तीन पॉइंट बताए हैं कि बाप बेटे की आपस में क्यों नहीं बनती और इनको सही कर लेते हैं तो बाप बेटे की आपस में बननी शुरू हो जाएगी। आपके यहाँ इस तरह की समस्या आ रही है और आप मेरी वीडियो को देख रहे हैं और मैंने जो अपनी इस वीडियो में जानकारी दी है, आपको लगता है कि bansal जी द्वारा दी गई जानकारी सही है, तो आप अपने यहाँ पर छोटे-छोटे बदलाव करके अपने घर का माहौल सही कर सकते हैं। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक भी करें और मेरी इस वीडियो को अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप पर और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर 325 प्लस वीडियो अपलोड की हुई है। आप मेरी वो सभी वीडियो भी देखकर अपनी समस्याओं का समाधान खुद कर सकते हैं। आप सभी अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए आप सभी का मैं तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।